नमस्कार विद्यात्यमित्र हो, मैट्स क्लास्ट्रूम मदे अपना सर्वान से मनपुर्वक स्वागत। मिडी जेवाग, स्री वसंत्राव जेवंत्राव देश्मुख हैशकुल कोलापूर। आज आपन 9th Maths 1 मदेल 3rd chapter, Polynomials continue करीता होद। आच्या ये वीडियो मदे, Practice Set 3.2 जा अंतरगत, Polynomials चे Addition and Subtraction ये विश्य आधिक महिती जानून गेना दा होद। So, let's get started! Okay students, Operations on Polynomials, हे पहात अस्ता ना, जा आपन 7th Standard पसुन पहात अलोए, ते थोड़ो सा Recall कुरून गी विया। First statement का है पहा? Coeficients are Added or Subtracted, File Adding or Subtracting, Like Algebraic Terms जो आपन Algebraic Terms मदे Addition कि महां Subtraction करतो, ते विश्य था Like Terms असा वे लगता थी सग्रयात महत्वाची condition है For example, 2x, Minus 5x, 3 upon 2x, या जा Terms है जला आपन Like Terms असा मनतो Like Terms मदे Variable 3 असा वे लगता, शिवा प्रत्यक Variable ची पावर सुधा 3 असा भी लगते Coeficient कसा ही कोंता है असला थी चालतो इथा, x² सुधा चालत नहीं, करन एची जी पावर आही ती 2 नहीं, पर तो या पद्द दिन जा Terms अस्तिर तो जला आपन Like Terms मनतो अनि या Like Terms अस्तिर तरज त्या मदे Addition Subtraction करतो इथा अप्रेले एग्जांपल स्वालू करूंदा कोड़ेला है, 5m³-7m³ m³-m³, यह ताचे Variable अनि ताची जी पावर 3 है, ती सेम है मनून M³-m³-m³ चै answer अपने M³ मदे च लाइचा है अनि जी के Addition Subtraction असेल, ती coefficient मदे कर आचे यह ताची मिन्स फायू-7, यह दोगन चीज़े Subtraction के लिए ताची माइनस 2 है ते, मनून फायू-m³-7m³, यह ताची फाइनल असेल, ती माइनस 2m³ असेल मंजे सग्रयात महत्वास अप्लाल एक नियम माइत है, कि Addition Subtraction करतास्ताना Like Terms असा व्यात तरुस्ते हमदे Addition Subtraction हुईल 2x plus 3y, है वेग वेग वेगाया Terms है ते, चै हमदे Addition हूश चकत नाए, कि वा Subtraction सुद्धा हूश चकत नाए मात्र मुल्टिप्लिकेशन कि वा Division करतास्ताना, कि या पद्धति ना कुंथी condition नास्ता मत्ती करतास्ताना कशा पद्धति ना केले जाते, तैसरे ये 2nd statement पहा While multiplying or dividing 2 Algebraic Terms, we multiply or divide their coefficients, we also use laws of indices On the basis, when we multiply in algebraic terms, we multiply the division in algebraic terms, we multiply all division Then we do 2 steps. We try to think about coefficient, we process the coefficient, we multiply the coefficient It means we multiply from the multiplication and we multiply the division, we multiply the coefficient That's the first step. And in 2nd step, we know the variable in indices For example, the first example we have here is, minus 4y3 into 2y2z माध में जो कोईपीशेंट से माइनस पोड अनि 2 यह दोगा माध मुल्टीप्लिकेशन ची प्रोसेस करतो देडिस मीज माइनस पोड इंटो 2 इस इक्वल तो माइनस एट मंजे माइनस फोड अनि 2 सा जो प्रडॉक्ट माइनस 8 आला तो फक्त कोईपिशन सा गितला अनि जो वेरियेबल्स है ताता इतो वेरियेबल्स कोंते आले y3 into y2 जेवा बेस सेम अस तो तो तेमा अपन इंडेस सा लौ सा पहला है अनि जो प्रडॉक्त है मझे मल्टिप्लिकेशन चाहे हो जे अपन जे इंडेक्स असता तेचे अडिशन करतो that is means 3 plus 2 is equal to 5 मंझे चीतो y 3 वेडा है इतो 2 वेडा है एकुन 5 वेडा है वनों इतो y raise to 5 लिलेला है z single एकदा चाहे तो आया सा रहला मंझे हा नियम पुना एकदा लक्षाद गया आपने आलाच जे काही product कराइचा है मंझे multiplication कराइचा है कोई पिशन मदे separate करोन गया और जे variable सस्तत्या मदे इंडेस ची जे काही रूल सस्तिल त्या पततिन वपरा जो भागा कर कराइचा है तो शुदा याच पततिन केला जा that is means 12 divided by 3 we get 4 a square divided by a that is means a and b divided by b square that is means b raise to minus 1 that is means a square b divided by 3ab square that is means 3 1 3 3 4 12 a square 4 into a square means a into a into b divided by ab square ab square means b 2 times इताँ A कएंसेल विल, B कैंसेल विल, फाइनल एंसर, निुमरेटर ला 4ASL, आनि देनोमनेटर ला 4BSL, उसकेत, तुम्हें ऐसे ऐसें फैक्टरस पाढून चुद्धा करूँ शकता, क्यों आइंडा सेंच चे लोग अपरून चुद्धा करूँ शकता, तुर यहां प्रैक्ट there are a trees in a village lot if the number of trees increases every year by b then how many trees will be after x years village lot madhe jay trees ahet number of trees jay atta sadhya ahet jay aahe per year kya madhe jay increase hotate ward hotate tb iya trees ni hotate manja number tachya b na increase hotate jay first year la atta sadhya aahe after one years the a plus b hotel after two years a plus b plus b that is means a plus 2b hotel after three years a plus three b ashti yacha saal tha jay ude years waadna raha te ude b waadna raha te ude put hoona raha jay first year la one b adds ala second year la 2b third year la 3b tini sanghi te la after x years that is means xb yawade add util kiwa te la bx mana xb mana duni cha cha that is means a plus xb or a plus bx every trees ashti one mark sa te ha question as to open it a direct answer lecha therefore the trees after x years will be a plus bx a manje suruwa athi cha trees and after b years sorry after x years it will be a plus bx iya pa dhe ti na apan saangu shakti second question tiyatla as kaya vichar lepa ha for the parade there are y students in each row and x such row are formed y students in each row ekka row iya cha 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 त्यास प्रदधिनी तो X into Y that is means number of rows and the students in each row या दोगांस असो प्रड़ाउट केला X into Y तो टोटल students असना रहत same way last question का विचार लाहितो the 10th and unit place of two digit number is M and N respectively write the polynomial which represents the two digit number एक two digit number अपलेला find out कराया है जसा unit place अने 10th place दिलेला थोड़ से डारेक्ट करने पिक्षा एक रफ उधारन सम्झान क्यों मन्जे तुमारा question लगे सम्झाल अपलेकड़ा जवी एक हाद नंबर असतो तेवड़े अपन काई पातो पास सपोज 35 हा नंबर है या मदे 5 हे unit place है जची place value 5 असते अने हाचो 3 नंबर है जो 10th place ला है तेची unit value 30 है या unit place ची जवी अपन addition करतो that is means 30 plus 5 के ला कि अपलेला 35 में तो जो unit place ला जो आहे number तेख ला 1 न मल्टिप्लाई के लिए कि तेची place value मिला ली जो 10th place ला number है तेख ला 10 न मल्टिप्लाई के लिए कि तेची place value मिला ली अँ दोगांचे addition के ला और तो number में अतस तो सेम वेतिनी संगेत ला 10th place ला जो आहे तो number मांजे M आहे आनि unit place ला number आहे तो N आहे मांजे 10 place आनि unit place ला जाजर विचार के ला तते number M आनि N या पद्धती ने या N चीजी place value असेल तो यह ना चासेल ज़से ही तो 5 ची place value 5 है परन्तो या M चीजी place value असेल ती 10 times असना ला है that is means 10M असेल ज़सा अपन हा 30 plus 5 के लाना तो 35 मिलेला तसा हा 10M plus N के लाना तो जो number मिलेल तो मांजे तो 2 digit number आसेल that is means the 2 digit number is 10M plus N और N plus 10M या पद्धती नो तो number संग तो मांजे अपनलेला इतर नहीं ही लक्षाद गेचा जे unit place आहे ते digit तसच लाएचा इता unit place जे आहे ते N आहे ते 10 चाला 10th place आला मनूं 10 है माला या नंतर जा question काया है पहा add the given polynomials first अपनलेला इता दोन polynomial देलेले तेंचा मदे addition कराई छे subtraction जवड़ी आपन करतो ते वड़ी minus sign नंतर जी polynomial हेते तेला bracket टाकना कमपल्सरी है करन ते माइनस sign मुण पुर्चा polynomial मदेला प्रत्यक टर्मच सा sign change होता सता मातर addition करता सता ना bracket जी कुन्थी आवश्यक्ता नाए अपन आहे आशे दोन polynomial लिवया फक्त ते दोन polynomial छे मादे addition सा अपन sign दियू मुझे छे polynomial ही तसता ना आपन आशापदत्य ने लहरावे x3 minus 2x2 minus 9 प्लस ये फुर्चा जो polynomial है भयू x3 plus 2x plus 9 अपन 7th 8th standard ला बजया पी की like terms से addition करता सता ना आशापदत्य उधारन पहले ले फक्त इता terms जासता यहवडास फोरक है आता यह सर्वो पोलिनोमियल मदे यह अपने addition प्रोसेस करता है त्यावी like terms जाए है त्या अपन थोड़े से जवड़ गयाचा अगान त्यांचा मदे जवड़े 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 तो अपने फक्त एकस टर्म असनारी 2x है अनि है माइनस 9 प्लस 9 तुम्नी इतले इतले जारी घालोलोच चालिल के माँ पुर्चा स्टेप लहाँ माइनस 9 प्लस 9 माँजे जीरो होतो तो आशा पद्ध इने कैंसल के लाग तरीच आले मझे इस final answer जे रहना रहे ते पहा है x cube plus 5x cube like terms मदे addition होते है मझे च 1x cube plus 5x cube that is means 6x cube हाँ minus 2x square तसा चासेर कानी एक स्टर्म है 2x तो धा है एक स्टर्म है ते तो like terms नहीं है आता है जा 3 terms रहले है शूटे यहा मदे कुठे ही like terms नहीं है ते हम यह answer इतर समते है मझे addition करते है तस्तान फक्ता पनी तो like terms मदे के लिए यह constant number एक में काच्च opposite number होते है ते हमाँ cancel दाले तेंची जी addition है ते 0 है same way second question काया है पहात है अतला minus 7m raise to 4 plus 5m cube plus root 2 हाँ first polynomial है जा मदे add कराइचा है second polynomial है 5m raise to 4 minus 3m cube plus 2m square plus 3m minus 6 पुना आपने जी like terms है ते जवर्ण की हुए m raise to 4 m raise to 4 है तेंची आपन सुर्वाती ला लिए मंजे अपने ला minus 7m raise to 4 plus 5m raise to 4 या दोन तर्म ही तिल त्या नंतर power 3 असनारे जवर्ण की हुए मंजे plus 5m cube आने हाँ minus 3m cube मंजे 4 पावर नंतर 3 पावर गेती त्या नंतर square असनारे term मंजे 3 term में लिए अपन plus 2m square sin जे आहे ते आहे ता सच दाइचा है त्या नंतर फक्त m असनारे term मंजे छी त्या ही terms आपड़ते अपलेला plus 3m आनी जा शुखती constant term असतेल त्या आपन लिऊ शकतो मंजे अच plus root 2 and minus 6 या दोन जा constant term है त्या आपन लिलें आता या term लिले नंतर जा like terms है त्या मदे addition subtraction करतो मंजे अब्रेस टू 4 या दोन like terms जाल्या m3 मदले या दोन like terms जाल्या अनी पुड़ो कॉंध्य है like terms नाहिया त्या या दोगा मदे addition subtraction करेच minus 7 plus 5 that is means minus 2 m raise to 4 आहे असे लाइचा plus 5 minus 3 that is means plus 2 m3 तासे चासेल अनी पुरुचे जा terms आहे त्या आहे तासेल plus 2 m square plus 3 m plus root 2 minus 6 root 2 अनी minus 6 एंचा मदे addition subtraction होनार ने समझा असे तो 2 root 2 plus 3 root 2 तर आपन root 2 root 2 like third पातो मंजे असे चाहे वोजी एकदाच root 2 लितो 2 plus 3 मंजे 5 होगे तो परंतो इतो root 2 आहे इता 6 चा ठीकानी root 2 नहीं है फक्त root 2 minus 6 root 2 जरी असे तरी root 2 root 2 चाहे वोजी आपन root 2 लिलास तो इता 1 1 minus 6 मंजे च माइनस 5 यह बद्धे तीन केलास तो परंतो जर तीता like third नस्तील तीता सुद आपना addition subtraction करना ने याज बद्धे तो किनी third question ट्राइ करू शकता next question काया पा हुया subtract this second polynomial from the first जो second polynomial है मंजे first example मदे हा second polynomial है यह चा मदे हा second polynomial है हा first polynomial मदे उन subtract करेचा या पर भी आता आपन जे एक महत्वाची condition पहिली कि addition करता सता ना आपन bracket टाखने चाहोशकता ना है मातर जोड़ आपन subtraction करता सू तो bracket कंपल सरी आपन दाएचा मंजे चाह समझाए first example स्वालू करता स्था ना x square minus 9x plus root 3 हा first polynomial है तो जोड़ आपन second subtract करता है तो यह चाह ब्राकेट में दे लेची polynomial that is means minus 19x हा subtraction सा minus sign है हा minus 19x ती आहे ती polynomial में ली sign आहे plus root 3 plus 7x square यह पर दितन दे लेओ पर सुर्वा ती चाह polynomial है तुम्ही ब्राकेट दिला आथवा ना दिला तरी चाले देना रासाल तरी आपने लक्षा है तो फर्स्ट polynomial में दून हा second polynomial subtract के ले ले मग हा subtract के ले नंतर पहले आप ब्राकेट में यह काई फर्रक पड़त नहीं ती sign आहे तशीच सखातात that is means x square minus 9x plus root 3 आहा सासल मतला हा minus j यह विड़ी है bracket में दे जातो तो यह परकारी multiply होतो तो आप पुरुचेचे sign change होता minus into minus plus 19x minus into plus that is means minus minus root 3 तसल तसल and minus into plus that is means minus 7x square यह पद्धतिनों सुरुवातिला आपन जे sign आहे ते बदलून गेज़ त्या नंतर जरसा आपन addition लग करतो तो त्या पद्धतिन लाइक टर्म्स जायते है जवर गिविया मंजेच है x square असल है minus 7x square असल यह दोन टर्म हों सुरुवातिला गिव त्या नंतर x असनार्या टर्म that is means minus 9x plus 19x minus 9x plus 19x यह जवर गिवितला आणि फाइनली है plus root 3 minus root 3 यह जब constant टर्मा है ते आपन गिवितला अथ ही अश्य माणनी के लाइन नंतर जे like terms साहे त्या यह लाइक टर्म्स आहे मंजेच x square minus 7x square minus 9x plus 19x plus root 3 minus root 3 यह माद आपन जी का ऐसल ते addition subtraction करूया मंजेच का हुविल पाहा इथा plus root 3 minus root 3 मंजेच 0 यह ज़र गैंसल हुए x square x square सा answer अपने x square लिना plus 1 minus 7 that is means minus 6 minus 9 plus 19 that is means plus 10 x x सा answer x लाइचा यह लाइक टर्म्स नाही है थे answer इतो संपल यह स्पद्धितन सेकेंड एक्जांपल पाहुया next page वर गेतो है that is means 2a square plus 3a square b minus 4ab यह polynomial मुदून अपना लाइचा है 3ab minus 8ab square plus 2a square b तेसरी शुर्वा तिले यह दूरनी polynomial ब्रैकेट मदे लिए 2ab square plus 3a square b minus 4ab 3ab subtract करेंचा है यह मुदून 3ab minus 8ab square plus 2a square b सुर्वा तिले आपना ब्रैकेट करता सता ना पहिला ब्रैकेट चा टर्म आया है चाला है that is means 2ab square plus 3a square b minus 4ab यह टर्म तशा चाले और है माइनस साइन मुदू पुर्चा जा टर्मस है तेसाइन चेंज होती हाँ 3ab plus है जो माइनस हुई हाँ माइनस 8 है जो प्लस हुई आनि हाँ जो प्लस 2 है तो माइनस 2 हुई या नंतर आपन जा like terms है त्या एक मेकांचे जोवल लिना रहोत मंजेच like terms कोंते है पहा a b square ला a b square पाहे जो मंजेच या जा दोन टर्मा है 2ab square plus 8ab square या टर्म जोवले तिल त्या नंतर a square b a square b या पद्ध तिने लेचा मंजेच plus 3a square b minus 2a square b साइन सहल है चै त्या नंतर a b असना रहा term मंजेच हाँ 4ab या नि-3ab मंजेच minus 4ab minus 3ab या पद्ध तिने आपन जा like terms साहे त्या एक मेकांचे जवल लिले त्या नंतर या like terms मदे मंजेच या पहला दोगा मदे अपन addition subtraction करू चुकतो या दुश्रया pair मदे त्यास पद्ध निया तिसरया pair मदे मखी addition subtraction करता स्ताना a b square a b square चै एंसर आपन a b square लिनार plus 2 plus 8 that is means plus 10 same way a square b a square b चै एंसर a square b मदे असल plus 3 minus 2 that is means plus 1 1 लिला पाई जास अपन नही है a b a b चै एंसर a b a cell minus 4 minus 3 that is means minus 7 मजे आपन subtraction ची process first step लिली त्या नंतर bracket आपन कडून टकली त्या सरी minus sign चा नंतर चा सगया term ची चिन्ल बदली like terms जवल घेतले आनी तेंचा मदे addition subtraction के लिए या पद्धतिनों ही addition आनी subtraction ची उदारनों सोड़वाई चेसतत या नंतर polynomial चे multiplication आनी division कशा पद्धतिनों केले जातत त्या अपन पूरील वीडियो मदे पना रहोत हाँ वीडियो जर आवडला सेल तर लाइक करा येत ता नवी चे जस्ति जस्त विद्धयदेंच परें शेर करा आनी चैनल सब्सक्राइब कराईच रहिला सेल तर आठोनीने सब्सक्राइब करा तैंक्यू थ्यास